हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का SACHI KI RASOI में। आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही स्वादिष्ट और चटपटा नाश्ते की रेसिपी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आया है और आपको कभी भी कुछ चटपटा खाने को मन करे तो आप इस नाश्ते को बनाकर ज़रूर खाएं। ये बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बनता है नाश्ता। तो चलिए हम देख लेते हैं फ्रेंड्स कैसे बनाते हैं इस नाश्ते को। तो इसको बनाने के लिए हम ले लेंगे लगभग दो मीडियम साइज़ की बॉईल की हुई आलू और हमने इसका छिलका निकाल दिया है और इसको हम इसी तरह फोर्क से मैश कर देते हैं। आप चाहें तो यहाँ पर आप मैसर से मैश कर सकते हैं या हाथों से भी इसको बढ़िया मैश कर सकते हैं। तो इसी तरह से हमने इसको मैश कर दिया है और फिर से रख देते हैं हम गैस पर फ्राई पैन और हमने डाल दिया है इसमें लगभग दो चम्मच सरसों का तेल। तो ये थोड़ा सा गर्म हो जाए उसके बाद हम लगाते हैं इसमें तड़का। तो तेल गरम हो गया है, इसमें हमने लगभग आधा चम्मच डाल दिया है जीरा। तो जीरे को थोड़ा सा चटकने देते हैं, उसके बाद हम डाल देते हैं इसमें लगभग एक मीडियम साइज़ की प्याज और दो से तीन हरी मिर्च को बारीक काट लिया है, इसमें हम डाल देते हैं। तो इसको थोड़ा सा चलाते हुए पका लेंगे प्याज को। उसके बाद हम डाल देंगे इसमें आलू। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आज हमने बहुत ज़्यादा मसाले यूज़ नहीं किए हैं, बहुत ज़्यादा मसाले नहीं डाले हैं। थोड़े से मसाले में सच में बहुत ही चटपटा टेस्ट आएगा इस नाश्ते में। तो हमने डाल दिया है लगभग एक पिंच हल्दी पाउडर। तो यहाँ पर मैंने हल्दी पाउडर भी ज़्यादा नहीं डाला है, लगभग एक पिंच ही डाला है हल्दी पाउडर। और इसको चलाते हुए हम डाल देते हैं इसमें आलू जो हमने मैश करके रखा था। तो आलू को भी थोड़ा मिक्स कर देते हैं। और फ्रेंड्स, अगर मेरी ये रेसिपी आप सभी को अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को मिलता रहे। और अब हम डाल देते हैं लगभग आधा चम्मच इसमें लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच ही डाल दिया है यहाँ पर चाट मसाला। और हम डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो इतने ही मसाले डालेंगे। और एक और मसाला है फ्रेंड्स जो इस नाश्ते को बहुत ही चटपटा और स्वादिष्ट बनाएगा, वो मसाले आप ज़रूर डालें, उससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा इस नाश्ते में। और हमने इसमें ज़्यादा मसाले नहीं डाले हैं फ्रेंड्स, हमने बहुत थोड़े से मसाले डाले हैं इसमें। तो यही मसाला है फ्रेंड्स, इसमें हमने लगभग एक चम्मच डाल दिया है पाव भाजी मसाला। तो हाँ, पाव भाजी मसाले से सच में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा नाश्ते में। तो आप बनाकर देखिए, बहुत ही बढ़िया और चटपटा बनता है ये नाश्ता। तो पाव भाजी मसाला डालते हुए और हमने डाल दिया है इसमें हरी धनिया। और अब हम गैस को ऑफ कर देते हैं, इसको रख देते हैं साइड में। और यहाँ पर हमने ले लिया है लगभग एक कटोरी सूजी और उसके हाफ हमने लिया है गेहूं का आटा। तो आधी कटोरी हमने गेहूं का आटा ले लिया है और इसको डाल देते हैं हम मिक्सिंग बाउल में। तो हमने डाल दिया है यहाँ पर सूजी और अब हम डाल देते हैं इसमें गेहूं का आटा। तो दोनों हमें मिक्स कर लेना है डालते हुए। तो हमने दोनों डाल दिया है और हम डाल देते हैं यहाँ पर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। टेस्ट के अकॉर्डिंग क्या फ्रेंड्स, यहाँ पर नमक बहुत थोड़ा सा डालना है। लगभग मैंने एक से दो पिंच के बराबर नमक डाल दिया है। जितना आटा हो उसके अकॉर्डिंग आप नमक भी डालें। और हम डाल देते हैं इसमें लगभग एक चम्मच रिफाइंड ऑयल। तो ऑयल डालने से बहुत ही बढ़िया और क्रिस्पी बनेगा नाश्ता। तो इसको थोड़ा मिक्स करते हुए उसके बाद हम इसका डो लगा लेंगे। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम आटे को गूंथ लेते हैं, इसका डो लगा लेते हैं। तो एक बार में पानी नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करते हुए डालना है। तो यहाँ पर आप थिकनेस देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं और बहुत ज़्यादा टाइट नहीं इसका डो लगाना है। तो उसके बाद हम इसकी लोइयाँ निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमने लगभग दो लोई इसकी निकाली है। उसके बाद इसको हम ऐसे रोल करते हुए हल्का सा लगा लेते हैं इसमें गेहूं का आटा। उसके बाद हमें इसकी रोटी बनानी है। तो एक लोई लगभग तीन से चार रोटी के बराबर है। इसको हम बड़ी सी रोटी बना लेंगे, बेल लेंगे। उसके बाद हम इसकी कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने इसकी रोटी बना ली है। जितनी पतली हम रोटी बनाते हैं फ्रेंड्स, सेम उतनी ही पतली इस रोटी को हमें बनानी है। और रोटी से बड़ी हमें इसे बेलनी है, रोटी से बड़ी इसे बनाना है। उसके बाद हम ये साइड का जो पार्ट है काट कर इसे निकाल देते हैं और बीच में से एक कट और लगा देते हैं। तो उससे पहले हम हल्का सा इसे बेलन से बेल लेते हैं ताकि बढ़िया बराबर ये जहाँ थोड़ा सा मोटा पतला हो तो बराबर बढ़िया पतला हो जाए। और उसके बाद हम फिर इसको काटेंगे। तो इसी तरह रखते हुए इसको हम बीच में से फिर से एक कट लगाते हैं। तो इसी तरह से हम बीच में से भी एक कट लगा देंगे और उसके बाद हम फिर से इसको कट लगाते हैं। तो इसी तरीके से हमें इसको काट लेना है। तो सारे जो पीसेस हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें बराबर ही कट करना है, छोटा बड़ा नहीं रखना है। अगर आपको थोड़ा भी छोटा बड़ा या मोटा पतला दिखता है तो इसको हल्का सा बेलन से आप बेल सकते हैं।
तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसी तरीके से हमने इसको बना लिया है। उसके बाद हमने जो आलू का मिक्सचर बनाया है थोड़ा थोड़ा लेते हुए इसको हमें रख देना है। तो इसको इसी तरह हम एक साइड रख देते हैं। उसके बाद हम लगा लेते हैं पानी। तो पानी लगाने से ये बिल्कुल फ्राई करने पर खुलेगा नहीं, तो इसको बराबर हमें चारों तरफ से पानी लगा लेना है। उसके बाद इसको हम कवर कर देते हैं इसी तरह फोल्ड करते हुए बढ़िया इसको। और अगर थोड़ी भी आलू बाहर को निकली हुई दिखे तो उसको हाथों से हल्का सा इसको दबाते हुए बढ़िया हम इसे ऐसे प्रेस करते हुए बढ़िया चिपका देंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसको इसी तरह से हमने बना लिया है। ये बिल्कुल भी खुलेगा नहीं फ्राई करने पर, तो ध्यान रखना है कि पानी ज़रूर लगाएं। और इसी तरीके से हमने बना लिए हैं सारे। और इस पर हमें कट लगाना है, तो लगभग तीन से चार जगह हमें कट लगाना है। और यहाँ पर फ्रेंड्स जैसे कई पीस छोटे होते हैं, कई बड़े होते हैं, उसके अकॉर्डिंग कट भी लगाना है। अगर बड़े हैं तो आप चार कट इसमें लगा सकते हैं, अगर पीस छोटा है तो उस पर हम तीन कट लगाएंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं इसी तरह हमने यहाँ पर लगभग चार कट लगाए हैं। तो ऐसा कुछ नहीं है, आप सोच रहे होंगे कि कट लगाने से हम फ्राई करेंगे तो आलू बाहर आ जाएगी, तो बिल्कुल नहीं आएगी। तो आप इस तरीके से कट लगा सकते हैं। तो हमने सारे पीस पर इसी तरह से कट लगा दिया है। उसके बाद हम इसकी स्लेरी बना लेते हैं, इसका घोल बना लेते हैं। और इसको बनाने के लिए हमने यहाँ पर ले लिया है लगभग तीन से चार चम्मच मैदा, और हमने डाला है नमक लगभग दो पिंच, और डाल दिया है हमने कुटी हुई लाल मिर्च, और यहाँ पर सफ़ेद तिल डाला फ्रेंड्स दो चम्मच, और एक चम्मच कलौंजी डाली है। और हरी धनिया डालते हुए हमने डाल दिया है यहाँ पर लगभग एक पिंच हल्दी पाउडर। तो हल्दी पाउडर बहुत ज़्यादा नहीं डाला है फ्रेंड्स, लगभग एक पिंच। और थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हम इसका घोल बना लेते हैं। तो इसमें पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है और बहुत ज़्यादा इसको सूखा भी नहीं रखना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं थिकनेस इसकी, बहुत ज़्यादा पानी नहीं और बहुत ज़्यादा कम भी नहीं, कि इसमें मतलब इतना डालना है कि बढ़िया से उस पर एक कोट हो जाए, कोटिंग आ जाए। और इसको साइड में रखते हुए हमने रख दिया है फ्राई पैन गैस पर, और तेल को पहले थोड़ा मीडियम करते हुए हम गरम कर लेंगे। उसके बाद हम जो हमने स्लेरी घोल बनाया है फ्रेंड्स, उसमें हमें डालते हुए इसको बढ़िया निकाल कर इसे डाल देना है। तो मैदे के घोल में डालकर हम इसे फ्राई करेंगे तो जो हमने कट लगाया है बिल्कुल उसमें से आलू बाहर नहीं आएगी।
तो इसी तरीके से हमने डाल दिया है और इसको थोड़ा सा फ्राई होने देते हैं। उसके बाद हम इसको पलट कर दूसरी साइड भी फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, कलर बहुत ही बढ़िया आया है। सच में इस तरीके से बनाएंगे बहुत ही बढ़िया और क्रिस्पी नाश्ता बनता है। तो चलाते हुए हमने इसको बढ़िया क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लिया है। अब इसको हम निकाल लेते हैं। तो एक एक पीस देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया देखने में लग रहा है सच में, और बहुत ही स्वादिष्ट भी बनता है। इस तरीके से बनाएंगे नाश्ता तो। तो हमने इसको निकाल कर प्लेट में रख लिया है। तो आप इसको कभी भी बनाकर खा सकते हैं, सॉस के साथ, चटनी के साथ, या सुबह शाम की चाय हो। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी मेरी ये नाश्ते की रेसिपी? फ्रेंड्स कमेंट ज़रूर करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thanks for watching.